दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में कहर बरपा रहा है कोरोना। एक दिन में सामने आए सबसे ज्यादा चौंतीस सौ उनहत्तर नए मामले। जी हां, बिहार में कोरोना वायरस अपना कहर बरपा रहा है। राज्य में पिछले 24 घंटे के दौरान चौंतीस सौ उनहत्तर नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई है। यह अब तक सामने आए मामलों की सबसे ज्यादा संख्या है। इसके साथ ही राज्य में सक्रिय कोरोना मरीजों की संख्या बढ़कर ग्यारह हजार नौ सौ अंठानवे तक पहुंच गई है। वहीं राजधानी पटना में सर्वाधिक चौदह सौ इकतीस नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। बड़ी खबर, बिहार में कोरोना को लेकर 17 अप्रैल को होगी सर्वदलीय बैठक, बड़ा फैसला लेने की तैयारी में सरकार। देश विदेश में नए कोरोना के मामले बड़ी तेजी से फैल रहे हैं। बिहार में कोरोना वायरस के संक्रमण की रफ्तार काफी तेज हो गई है। प्रतिदिन हजारों से ज्यादा नए केस सामने आ रहे हैं। राज्य में कोरोना से बिगड़ते हालात को देखते हुए 17 अप्रैल को सर्वदलीय बैठक बुलाई गई है। बिहार के राज्यपाल फागू चौहान की अध्यक्षता में वर्चुअल मीटिंग की जाएगी। राजभवन की ओर से मिली जानकारी के मुताबिक सर्वदलीय बैठक के लिए राज्यपाल सचिवालय सभी दल के नेताओं से संपर्क करेगी। बिहार में आज से कोरोना की नई गाइडलाइन लागू, जानिए क्या खुला और क्या बंद रहेगा। जी हां, बिहार में कोरोना की दूसरी लहर को देखते हुए राज्य सरकार ने नई गाइडलाइन जारी की है। राज्य सरकार ने जो फैसला किया है वह आज से प्रभावी हो गया है। आम लोगों के लिए यह जानना बेहद जरूरी है कि आखिर आज से बिहार में कौन सी बंदिशें लागू की गई है, क्या खुला रहेगा और क्या बंद रखने का निर्देश दिया गया है। तो चलिए एक एक करके सभी गाइडलाइन के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले पूरे बिहार में 30 अप्रैल तक सभी दुकान या प्रतिष्ठान शाम सात बजे तक ही खुलेंगी। इसके अलावा रेस्टोरेंट, ढाबा और भोजनालय शाम सात बजे के बाद तक खोलने की इजाज़त होगी, लेकिन उन्हें अपनी क्षमता का सिर्फ 25% लोगों को ही बिठाना होगा। 30 अप्रैल तक सभी तरह के सार्वजनिक कार्यक्रम पर रोक रहेगी। सभी निजी और सरकारी सार्वजनिक कार्यक्रम पर भी रोक रहेगी। इसके अलावा 30 अप्रैल तक सभी धार्मिक स्थल आम लोगों के लिए बंद रहेंगे। 30 अप्रैल तक सभी सरकारी दफ्तरों में अधिकारी तो हर रोज आएंगे, लेकिन कर्मचारी सिर्फ एक तिहाई की संख्या में आएंगे। इसके अलावा 30 अप्रैल तक प्राइवेट संस्थानों को खोले रखने की मंजूरी होगी, लेकिन वहां भी सिर्फ तैंतीस फीसदी कामगार ही एक दिन में आएंगे। अंतिम संस्कार में सिर्फ 50 लोगों के शामिल होने की मंजूरी होगी। वहीं श्राद्ध और शादी ब्याह में 200 लोगों को शामिल होने की मंजूरी होगी। सिनेमा घरों को खोले रखने की इजाज़त होगी, लेकिन वहां सिर्फ 50 फीसदी सीटों पर ही दर्शकों को टिकट दिया जाएगा। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सिर्फ 50 प्रतिशत सवारी ही चलेंगे और फिर पार्क खुले रहेंगे, लेकिन कोविड गाइडलाइंस का हर हाल में पालन करना होगा। गरीबनाथ समेत कई मंदिर आम लोगों के लिए बंद। मुजफ्फरपुर में मस्जिद और चर्च ने भी लगाया नोटिस। जी हां, कोरोना संक्रमण की बढ़ती रफ्तार के बाद शुक्रवार को सीएम ने धार्मिक स्थल बंद करने की घोषणा कर दी। इसकी सूचना मिलने के साथ ही शहर में मंदिर, मस्जिद, चर्च और गुरुद्वारा प्रबंधों ने बंद करने की तैयारी शुरू कर दी। गरीबनाथ मंदिर के प्रधान पुजारी पंडित विनय पाठक ने कहा कि डीएम से बात हुई है, मंदिर आम लोगों के प्रवेश के लिए बंद हो जाएगा। सर्वेश्वर नाथ मंदिर के संजय ओझा ने भी कहा कि सीएम के आदेश का पूरी तरह पालन करेंगे, अब मंदिर बंद ही रहेगा। इसके अलावा राज्य में हर जगह मंदिर, चर्च और मस्जिद को भी बंद करने की तैयारी की जा रही है। दूसरी तरफ बिहार में कोरोना गाइडलाइन पर बीजेपी ने उठाया सवाल। भाजपा विधायक ने पूछा, पार्क रेस्टोरेंट खुल सकते हैं तो मंदिर क्यों नहीं? जी हाँ, बिहार में अब प्रतिदिन कोरोना वायरस के हजारों केस सामने आ रहे हैं। नए मामले को देखते हुए नीतीश सरकार ने नई गाइडलाइन जारी की है। नई गाइडलाइन में मंदिर, मस्जिद समेत अन्य धार्मिक स्थलों को 30 अप्रैल तक बंद करने का आदेश दिया गया है। सीएम नीतीश के सहयोगी पार्टी बीजेपी ने सरकार के इस फैसले का विरोध किया है। भाजपा के विधायक ने नई गाइडलाइन पर सवाल उठाते हुए पूछा कि जब राज्य में पार्क, रेस्टोरेंट और सिनेमा हॉल खुल सकता है तो मंदिर क्यों नहीं खुल सकते हैं। शनिवार को भाजपा विधायक हरिभूषण ठाकुर ने बिहार सरकार की नई गाइडलाइन पर सवाल उठाते हुए कहा कि जब लोगों को पार्क और ढाबे में जाने की इजाज़त है तो फिर मठ मंदिर में जाने पर क्यों रोक लगाई गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मांग करते हुए उन्होंने कहा कि बिहार सरकार इस मसले पर विचार करे। बड़ी खबर, आरजेडी ऑफिस में कोरोना का भारी असर, अनिश्चित काल के लिए बंद हुआ राजद कार्यालय, नेताओं की एंट्री बंद। जी हां, बिहार और खासकर राजधानी पटना में कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए राष्ट्रीय जनता दल ने अनिश्चित काल के लिए प्रदेश कार्यालय को बंद करने का ऐलान कर दिया है। शनिवार को आरजेडी के प्रवक्ता शक्ति यादव ने एक अहम जानकारी देते हुए कहा कि कोरोना की भयावह स्थिति को देखते हुए पार्टी के प्रदेश कार्यालय को अनिश्चित काल के लिए बंद कर दिया गया है। पार्टी नेतृत्व के इस बड़े फैसले के बाद राज्य कार्यालय में आम कार्यकर्ताओं और नेताओं की एंट्री पर रोक लगा दी गई है।
बिहार के बीएड कॉलेजों में प्रवेश परीक्षा के लिए 11 अप्रैल यानी आज से ऑनलाइन आवेदन शुरू, करीब पैंतीस हजार सीटों पर होगा नामांकन। जी हां, बिहार के सभी बीएड कॉलेजों में नामांकन के लिए आयोजित होने वाली बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2021 के लिए 11 अप्रैल से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। बीएड राज्य नोडल केंद्र ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय के राज्य नोडल पदाधिकारी प्रोफेसर अशोक कुमार मेहता ने बीएड में नामांकन के लिए सीईटी बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2021 का शेड्यूल जारी कर दिया है। शैक्षणिक सत्र 2021-23 में बीएड के नामांकन के लिए ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय को नोडल केंद्र बनाया गया है। इसके लिए राज्य भर में सेंटर बनाए जाएंगे। इस परीक्षा के माध्यम से करीब पैंतीस हजार सीटों पर नामांकन होगा। बड़ी खबर, बिहार में पहली बार होगी दाल की सरकारी खरीद, 15 अप्रैल से 15 मई तक दाल खरीदेगी नीतीश सरकार। जी हां, बिहार के नीतीश कुमार सरकार ने किसानों के हित में बड़ा फैसला लिया है। सरकार ने पहली बार दाल खरीदने की घोषणा की है। सरकार 15 अप्रैल से 15 मई तक दाल की खरीद करेगी। सरकार एक दशमलव तैंतालीस लाख क्विंटल चना दाल और तीन दशमलव पच्चीस क्विंटल मसूर दाल खरीदेगी। दोनों दालों का समर्थन मूल्य इक्यावन सौ रुपये क्विंटल तय किया गया है। कोरोना को लेकर प्रशासन हुआ सख्त, नियमों की धज्जियां उड़ाने वालों से वसूला गया जुर्माना। जी हां, राज्य में कोरोना के बढ़ते संक्रमण को रोकने के लिए शनिवार को सभी जिलों में सार्वजनिक परिवहन के वाहनों में मास्क जांच अभियान चलाया गया। इस दौरान बिना मास्क लगाए सफर करने वाले यात्रियों में से मास्क लगाने की अपील की गई एवं वाहन चालकों को निर्देश दिया गया कि खुद के साथ सभी यात्रियों को मास्क लगवाना सुनिश्चित करें। इसके साथ ही क्षमता से आधी सीट पर ही यात्रियों को लेकर चलने का निर्देश भी दिया गया। वहीं मुंबई से स्पेशल ट्रेन आने वाले यात्रियों को रेलवे स्टेशन पर ही कोरोना जांच की व्यवस्था की गई। इसके साथ ही चलाए गए अभियान में रेंडमली विभिन्न चौक चौराहों पर ऑटो एवं बसों में जांच कर नियमों का उल्लंघन करने वालों पर कार्रवाई की गई। अभियान के दौरान मास्क एवं सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का उल्लंघन सहित सड़क सुरक्षा नियम के उल्लंघन में कुल लगभग चार सौ सत्तावन वाहन चालकों पर कार्रवाई की गई। इनमें बिना मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग के उल्लंघन करने वाले 123 वाहन चालकों से जुर्माना वसूला गया। परिवहन सचिव ने बताया कि कोरोना संक्रमण बढ़ रहा है, यह चिंता का विषय है। जरूरी है कि सभी लोग राज्य सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देशों का पालन करें। बिहार में बिजली उपभोक्ताओं को राहत, अब स्मार्ट मीटर के लिए नहीं लगेगी सिक्योरिटी मनी। जी हां, बिहार में लग रहे स्मार्ट बिजली मीटर में लोगों को अलग से सिक्योरिटी मनी नहीं देनी होगी। जिन उपभोक्ताओं का पहले से मीटर लगा है वही सिक्योरिटी मनी स्मार्ट मीटर में भी एडजस्ट हो जाएगी। बिहार विद्युत विनियामक आयोग ने उपभोक्ताओं को यह राहत दी है।
नीतीश सरकार ने भरे चौदह बच्चों के दिल का घाव, परिजनों ने सीएम को कहा शुक्रिया। जी हाँ, बिहार की नीतीश सरकार ने दिल की बीमारियों से पीड़ित बच्चों के इलाज के लिए बाल हृदय योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत चौदह बच्चे गुजरात से अपना इलाज करवाकर राज्य वापस लौट आए हैं। इन बच्चों का स्वागत खुद स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत ने किया। उन्होंने बताया कि दिल की बीमारी से पीड़ित बच्चों के दूसरे बैच को जल्द ही गुजरात भेजा जाएगा। बच्चों में होने वाले दिल की बीमारी को देखते हुए बिहार सरकार ने सात निश्चय योजना में बाल हृदय योजना को शामिल किया है। दो अप्रैल को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसकी शुरुआत की थी। इसी दिन 21 बच्चे के पहले बैच को इलाज के लिए हवाई जहाज से अहमदाबाद भेजा गया था। इन बच्चों के लिए सरकार ने अहमदाबाद के Prashanti medical services research foundation के साथ करार किया था। बच्चों के इलाज कराकर लौटे परिजनों ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को शुक्रिया कहा है। उन्होंने साथ ही कहा कि सरकार ने हमें हवाई जहाज से भेजा, अस्पताल में हमारा अच्छी तरह से ख्याल रखा, इसके लिए आपको दिल से शुक्रिया। बिहार में गर्मी से मिली राहत, अब दो दिनों तक आंधी पानी के आसार। जी हां, बिहार में कुछ जिलों में पिछले 24 घंटों में आंधी पानी से तापमान लुढ़क गया है। पटना समेत सूबे के विभिन्न शहरों में बादल छाए रहे, गर्मी से लोगों को राहत मिली है। मौसम विभाग का कहना है कि दो तरफा हवाओं की स्थिति से अगले दो दिनों तक आंधी पानी की स्थिति बने रहने के आसार है। दक्षिणी पूर्वी बिहार के कुछ जिलों के लिए आंधी पानी का येलो अलर्ट जारी किया गया है। हालांकि मौसम विभाग का यह पूर्वानुमान है कि रविवार के बाद सूबे के कुछ भागों में पछुआ हवा का प्रभाव बढ़ेगा, अधिकतम तापमान ऊपर चढ़ेगा। राज्य के कई जिलों में हीट वेव यानी लू की स्थिति भी बन सकती है। रविवार तक मौसम सुहाना रहेगा। आंशिक बादलों के छाए रहने की वजह से उमस की स्थिति रह सकती है। बड़ी खबर, बिहार में प्रवासियों के लिए होगा रोजगार का इंतजाम, सरकार कर रही है यह व्यवस्था। जी हां, कोरोना के तेजी से बढ़ते खतरे को देखते हुए बाहर से बड़ी संख्या में लोगों के बिहार लौटने की फिर से संभावना जताई जाने लगी। इसे देखते हुए इस बार राज्य सरकार ने भी अपने स्तर पर इसकी तैयारी पहले से शुरू कर दी है। विकास आयुक्त आमिर सुबहानी ने बैठक करके इसके संबंधित कार्य योजना तैयार करने की कवायद शुरू कर दी है। सभी संबंधित विभागों से कहा गया है कि वे अपने यहाँ रोजगार से अधिक से अधिक अवसर का इंतजाम करें। इसके लिए आकलन करके रखें और जैसे जैसे लोग यहाँ आएंगे उन्हें ज़रूरत या उनके स्किल के मुताबिक रोजगार मुहैया करा दिया जाए। इसमें खास तौर से ग्रामीण विकास विभाग, ग्रामीण कार्य विभाग, पथ निर्माण विभाग, जल संसाधन विभाग, भवन निर्माण विभाग समेत ऐसे अन्य विभाग शामिल हैं।
तेजस्वी यादव ने राज्यपाल फागू चौहान को लिखा पत्र, कहा दोषियों के खिलाफ करे कार्रवाई। जी हां, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने शुक्रवार को राज्यपाल फागू चौहान को पत्र भेजकर 23 मार्च को विधानसभा में घटित घटनाक्रम को लेकर कार्रवाई की मांग की है। उन्होंने साक्ष्यों की सीडी भी पत्र के साथ भेजते हुए सरकार और दोषियों के बर्खास्तगी की मांग की है। इससे पूर्व तेजस्वी ने विधानसभा अध्यक्ष को सीडी सहित पत्र भेजा था। और अंत की बड़ी खबर, बिहार पुलिस में सरकारी नौकरी के लिए इंतजार कर रहे युवाओं के लिए बड़ी खबर सामने आई है। अब जल्द ही उनके सपने साकार होने वाले हैं। बिहार पुलिस संगठन में कांस्टेबल पद का फाइनल रिजल्ट 15 अप्रैल तक घोषित किया जाएगा। बता दें कि बिहार पुलिस में नौकरी के लिए केंद्रीय चयन परिषद की ओर से 2019 में कांस्टेबल के 11,880 पदों पर वैकेंसी निकाली गई थी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि क्षेत्रफल के दृष्टि से बिहार का सबसे छोटा जिला कौन सा है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।